लेनी है तो Nidhi Academy Download करना है ऐप आपको प्ले स्टोर से जाके। यहाँ पे आप हमारी Online Classes ले सकते हैं अगर एग्जाम्स को टारगेट करके आप पढ़ रहे हैं। अगर आप आराम से पढ़ना चाहते हैं तो Youtube पे पढ़ते रहिए। इसके साथ साथ आपको बताना है कि जब जो आप क्लास Youtube पे ले रहे हैं, इन क्लासेस के साथ साथ आपको ये शब्दावली की बुक बेहद ज़रूरी है। ये बुक आपको ऑनलाइन मिल रही है, Flipkart पे है, Amazon पे भी आप इसे देख सकते हैं। तो ये बुक आप अपनी मंगा लीजिए, आप चेक करिए, और अगर आपको ऐसे नहीं दिखती है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इसके लिंक पे जाके आप इसे देख सकते हैं वहाँ पर भी। नहीं तो आप शब्दावली by Nidhi mam आप सर्च करेंगे तो मिल जाएगा। ठीक है, शुरुआत करते हैं। <clears throat> हम लोगों को पढ़ना है अविकारी। तो अविकारी शब्द हमारे क्या होते हैं, परिभाषा क्या कहती है? परिभाषा, जो शब्द लिंग, वचन, कारक, काल से अप्रभावित रहते हैं। अप्रभावित का मतलब क्या होता है? जिस पर कोई प्रभाव न पड़ता हो। ठीक है, यानी वे शब्द जिन पर लिंग, वचन, कारक, काल इनमें से किसी एक का या सभी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है, वो अविकारी शब्द कहलाते हैं। अविकारी शब्द का दूसरा नाम है अव्यय शब्द। ठीक है, हम कई बार ये सोचते हैं ये अव्यय शब्द कौन से हैं, तो अव्यय शब्द को ही हम अविकारी शब्द के नाम से जानते हैं। ये अविकारी शब्द या ये अव्यय शब्द हमारे चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के। कौन कौन से शब्द हैं? क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। ये चार प्रकार के शब्द हैं। एक एक करके इनके बारे में पढ़ लेते हैं फटाफट से। बहुत सिंपल और बहुत सरल ये टॉपिक है आपका, वो हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं। बहुत सरल है, बहुत एकदम से आसानी से समझ में आने वाला। तो देखो, हम बात करते हैं सबसे पहले क्रिया विशेषण की। क्रिया विशेषण वे शब्द होते हैं जो क्रिया की विशेषता बताते हैं। जो क्या करते हैं? क्रिया की विशेषता बताते हैं। और क्रिया की विशेषता वो शब्द हमारे क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे वाक्य की जो क्रिया होती है उसकी विशेषता बताने वाले शब्द क्रिया विशेषण कहलाते हैं। हमने इससे पहले विशेषण पढ़ा। विशेषण क्या होता था? विशेषण था जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते थे। और फिर उसके बाद हमने क्रिया पढ़ी, तो क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्द वो क्रिया विशेषण कहलाते हैं। अब ये क्रिया विशेषण हमारे कितने प्रकार के हैं? चार प्रकार के हैं। कौन कौन से हैं? कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक, परिमाणवाचक। एक एक करके इनको पढ़ते हैं। ध्यान रखिएगा, नाम से ही आपको ये याद होता है। कालवाचक, काल मतलब जो समय को बताता हो, ठीक है। स्थानवाचक मतलब जो स्थान को बताता हो। रीति, रीति मतलब जो रीति उसकी होने की प्रक्रिया, उसके होने की शैली को बताता हो। और परिमाण, परिमाणवाचक मतलब जो उसकी मात्रा को बताता हो। तो ये किसकी मात्रा, किसका समय, किसका स्थान बता रहे हैं? तो ये क्रिया का स्थान, क्रिया की मात्रा, क्रिया का समय बता रहे हैं। तो एक एक करके इनको पढ़ लेते हैं, ये कौन कौन से शब्द होते हैं।
आगे हम देखते हैं, सबसे पहले हमारे सामने दिया है कालवाचक क्रिया विशेषण। कालवाचक क्रिया विशेषण हम किसे कहते हैं? जो क्रिया विशेषण शब्द क्रिया के समय को बताते हैं, ठीक है। जो क्रिया विशेषण क्या बताते हैं? क्रिया के समय को बताते हैं, वो क्या कहलाते हैं? कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पे हम देख सकते हैं, जैसे आज, कल, परसों, सुबह, शाम, रोज, हर घड़ी, बार बार, सदैव, लगातार, हमेशा, निरंतर आदि आदि। और भी बहुत सारे शब्द हो सकते हैं। तो इस तरह के शब्द जो किसको बता रहे हैं? क्रिया के क्रिया के समय को बता रहे हैं, वे हमारे क्या कहलाते हैं? कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। हम उदाहरण देख सकते हैं, हमारी परीक्षा में किस तरह से प्रश्न आएगा। जैसे वाक्य दिया है, आज सुबह से बार बार फोन की घंटी बज रही है। अब इस तरह से वाक्य आ गया और आपसे पूछेगा कि इस वाक्य में आपको बताना है कालवाचक क्रिया विशेषण। तो आप यहाँ देखेंगे कि इस वाक्य के अंदर कालवाचक क्रिया विशेषण हमारा कौन सा होगा। तो यहाँ पे बार बार, यानी जो बज रही है वो कैसे बज रही है? बार बार बज रही है, समय को बता रहा है बार बार, ठीक है। तो ये हमारा क्या कहलाएगा यहाँ पर? बार बार, ये हमारा कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम पहचान कर सकते हैं। या ऐसे हो जाए कि मान लो वाक्य लिया है कि दीपक शाम को या दीपक हर शाम पार्क में घूमने जाता है, तो वो जाता है, क्रिया हो गई, और कब होती है वो क्रिया? शाम को होती है। तो वो इस तरह से हम उसको क्या कहेंगे? क्रिया विशेषण कहेंगे, ठीक है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, अगला आता है हमारा स्थानवाचक क्रिया विशेषण। स्थानवाचक क्रिया विशेषण क्या होगा? जो क्रिया विशेषण शब्द क्रिया के स्थान को बताते हों, ठीक है, जो किसको बताते हैं? स्थान को बताते हैं, क्रिया विशेषण कहलाते हैं, स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे उदाहरण दिया है, बाहर, भीतर, इधर उधर, ऊपर, नीचे, दाएं बाएं, हर तरफ, चारों तरफ, सर्वत्र, ठीक है। तो इस तरह के जो शब्द हैं वो क्या दिखा रहे हैं? वो स्थान को दिखा रहे हैं। तो क्रिया के होने के स्थान को बता रहे हैं, तो क्या कहलाएंगे? स्थानवाचक क्रिया विशेषण। हम वाक्य देखेंगे, प्रश्न किस तरह से पूछा जाता है। बच्चे मैदान में इधर उधर दौड़ रहे थे, इस वाक्य में आपको स्थानवाचक क्रिया विशेषण बताना है। याद रखिएगा, इस बार का जो आपका पेपर हुआ था UPSI का, उसमें क्रिया विशेषण से बहुत ज्यादा प्रश्न आए थे, मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये आपके लिए क्रिया विशेषण। तो क्रिया विशेषण से ही बहुत सारे प्रश्न थे, तो उसमें इसी तरह से पूछा गया था कि आपको बताना है कि यह कौन सी क्रिया विशेषण है। जैसे मान लो अगर इधर उधर को रेखांकित करके आपसे दे दिया जाए और आपसे पूछा जाए कि इधर उधर कौन सी क्रिया विशेषण है, तो आप बताएंगे कि इधर उधर क्या स्थान को बता रहा है, तो यह स्थानवाचक क्रिया विशेषण है, ठीक है। तो इस तरह से आप समझ जाएंगे इसको। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला पॉइंट हमारा दिया है रीतिवाचक क्रिया विशेषण। रीतिवाचक क्रिया विशेषण क्या होते हैं? तो जो क्रिया विशेषण क्रिया की रीति, यानी रीति मतलब हम उसके करने का तरीका, उसकी शैली, उसके विषय में, यानी जो उसकी वो किस तरह से हो रही है क्रिया, इस चीज को हम जिन शब्दों से बताते हैं वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर देखें, जैसे अच्छा, ठीक, मत, नहीं, यथासंभव, यथाशक्ति, अवश्य, जरूर, सचमुच, शायद, परस्पर, अचानक आदि आदि। तो इस तरह के शब्द जो किसको दिखाते हैं, क्रिया के होने के तरीके को दिखाते हैं, तो वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। इसमें उदाहरण देखेंगे, जैसे कहा हर्षित को सचमुच इस वाक्य में, इस बारे में कुछ नहीं पता था। तो आपसे अगर ये पूछ लिया जाए कि सचमुच ये क्या है, कौन सी क्रिया विशेषण है, तो आप यहाँ पर देखेंगे कि सचमुच क्या है, उसका रीतिवाचक क्रिया विशेषण है। हमें आराम से पता चल जाएगा। रीतिवाचक क्रिया विशेषण को समझने का एक तरीका यह भी है कि आप उसे ऐसे कर दो, देखो कि वो परिमाणवाचक तो नहीं है तो हटा दो, देखो कि वो कालवाचक तो नहीं है तो हटा दो, देखो कि वो स्थानवाचक तो नहीं है तो हटा दो, बाकी जो बचेगा वो क्या कहलाएगा, रीतिवाचक कहलाएगा। तो आप इसको रिजेक्ट करके, यानी बाकी तीन को उसमें से हटाकर भी इसकी पहचान कर सकते हैं। ठीक है, कई बार हमारे छात्रों को समझ में नहीं आता कि रीतिवाचक हम कैसे पहचानेंगे, तो उन छात्रों के लिए ये तरीका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट आता है परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। परिमाण, परिमाण किसको दिखाता है, माप तोल को बताता है। तो हम कह सकते हैं कि जो क्रिया विशेषण क्रिया की मात्रा को बताते हैं, किस मात्रा में क्रिया हो रही है, तो वो क्या कहलाते हैं, वो परिमाणवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। ठीक है, इस तरह से जैसे मान लो हम इसमें उदाहरण देखें, जैसे बहुत, थोड़ा, कम, ज्यादा, केवल, पर्याप्त, बस, भारी, अधिक, इतना सा, जरा सा, बराबर आदि। अब आप कहेंगे कि मैम इनमें से तो बहुत सारे शब्द ऐसे हैं जिनको हमने अनिश्चित, अनिश्चयवाचक विशेषण के अंदर भी पढ़ा है, तो वहाँ क्या ये वो होते हैं, मतलब ये और वो एक होते हैं? तो ध्यान रखिएगा, मैंने आपको ये पहले भी बताया है कि हमारे बहुत सारे शब्द ऐसे होते हैं जो अपने अपने रोल को बदलते रहते हैं। कभी वो विशेषण के साथ, मतलब अगर किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताएंगे तो वो विशेषण बन जाएंगे, अगर वो किसी क्रिया की विशेषता बताएंगे तो क्रिया विशेषण बन जाएंगे। तो अब यहाँ पर ये शब्द किसकी विशेषता बता रहे हैं, क्रिया की विशेषता बता रहे हैं, इसलिए ये क्या कहलाएंगे, ये क्रिया विशेषण कहलाएंगे। तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि ये शब्द क्रिया की मात्रा को बता रहे हैं, तो अब ये क्रिया विशेषण कहलाएंगे। और कौन से वाले, परिमाणवाचक क्रिया विशेषण। ठीक है, आगे जब हम जाते हैं, छोटा बच्चा दिन में अधिक सोता है, वाक्य हमारा दिया है। अगर हमसे पूछा जाए कि इसमें जो अधिक है वो क्या है, क्या वो एक विशेषण है या क्या वो एक क्रिया विशेषण है, तो आप देखेंगे कि यहाँ अधिक दिया है तो ये किसको दिखा रहा है, ये मात्रा को दिखा रहा है, ठीक है, कम ज्यादा और ये सब क्या है, मात्रा को दिखा रहा है। अब सोने का काम कर रहा है तो ये सोता है, ये क्या है, क्रिया है, तो क्रिया की विशेषता बता रहा है, तो क्रिया की विशेषता बता के ये हो गया क्रिया विशेषण। और क्रिया विशेषण में भी क्या कर रहा है, ये उसकी मात्रा को दिखा रहा है, तो ये हमारा क्या हो गया, ये परिमाणवाचक कहलाएगा, ठीक है। तो क्या कहलाएगा, ये परिमाणवाचक कहलाएगा, ठीक है। इस तरह से हमें समझ में आता है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट आता है, तो ये हमारी जो क्रिया थी, यानी हमने अभी जो चार पॉइंट देखे तो ये हमारे क्रिया विशेषण था, और क्रिया विशेषण चार प्रकार का हमने समझ लिया, कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक और परिमाणवाचक। अब हमारा क्रिया विशेषण के बाद आता है दूसरा पॉइंट जो है हमारा संबंध बोधक। संबंध बोधक शब्द हमारे क्या होते हैं? परिभाषा कहती है वे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम के साथ लगकर उनका वाक्य के अन्य पदों के साथ संबंध सूचित करते हैं, उन्हें हम संबंध बोधक शब्द कहलाते कहते हैं। अब देखो ये वाक्य के साथ या शब्दों के साथ लगकर संबंध कैसे दिखाना, हम इस बात को समझेंगे, पर उससे पहले उन कुछ शब्दों को देख लेते हैं कि कौन से शब्द होते हैं जो क्या कहलाते हैं, हमारे संबंध बोधक कहलाते हैं। जैसे शब्द है मारे, जैसे शब्द है बाद, पीछे, पूर्व, पहले, बिना, तरफ, और, समेत, सहित आदि। ऐसे बहुत सारे शब्द हैं जो हमारे क्या कहलाते हैं, संबंध बोधक कहलाते हैं, संबंध को दिखाते हैं। जैसे हमने उदाहरण लिया, वह डर के मारे छिप गया, तो वह डर के मारे छिप गया, तो देखो यहाँ पर डर का संबंध किससे दिखा रहा है, छिपना से दिखा रहा है। छिपा किसकी वजह से, डर की वजह से। छिपने का संबंध डर से दिखाने वाला शब्द क्या है, मारे, और ये मारे शब्द क्या कहलाएगा, हमारा संबंध बोधक कहलाएगा। जैसे मान लो आप वाक्य प्रयोग करते हैं कि धन के बिना जीवन कठिन लगता है, तो धन का संबंध जीवन से दिखाने वाला शब्द हो जाएगा बिना, कि धन के बिना, तो वो हमारा क्या हो जाता है, संबंध बोधक। अब एक चीज इसको आप ऐसे पहचान सकते हैं, ट्रिक अगर आपको देखनी है कि जैसे हमारे शब्द का, की, के है, इसके बाद अगर आपको कोई एक ऐसा शब्द दिखाई दे जिस पर लिंग, वचन, कारक, काल का प्रभाव न पड़ता हो, तो वो शब्द हमारे संबंध बोधक के अंदर आ जाते हैं। जैसे आपने कहा डर के मारे, तो के के बाद मारे आया, और मारे शब्द पे तो कोई लिंग, वचन, कारक का कोई प्रभाव नहीं पड़ना। इसी तरह से अगर हम बात करें जैसे कि धन के बिना जीवन कठिन लगता है, तो बिना शब्द जो है उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला काल, हमारे काल, लिंग, वचन, इन सब का, यानी वो अविकारी शब्द रहने वाले हैं। तो फिर वो के के बाद आ रहा है तो वो हमारा क्या कहलाएगा, संबंध बोधक कहलाएगा, ठीक है। तो आप इस तरह से उनको पहचान सकते हैं कि ये कौन से शब्द हैं।
आगे देखो, हमेशा ये ट्रिक काम नहीं करती है, कुछ कुछ शब्दों में करती है। आगे देखो, नेक्स्ट आएगा हमारा तीसरा पॉइंट, हमारा आता है समुच्चय बोधक। ठीक है, क्या हो गया? समुच्चय बोधक। समुच्चय बोधक शब्द हमारे क्या होते हैं उनको हम देखते हैं। तो समुच्चय बोधक शब्द जो शब्द शब्दों, वाक्यांशों, वाक्यों को आपस में जोड़ने या अलग करने का काम करते हैं वो हमारे क्या कहलाते हैं? समुच्चय बोधक शब्द कहलाते हैं। देखो ये जो शब्द होते हैं ये हमारे वाक्य को जोड़ते हुए जोड़ने का काम या वाक्यों को जोड़ते हुए तोड़ने का काम भी करते हैं। जैसे तोड़ने का काम किससे हो जाएगा? अथवा या शब्द लगाकर, या जोड़ने का काम और तथा एवं इससे लगाकर, ठीक है, या फिर कारण देने वाले शब्द के ये काम क्यों हुआ, इसलिए हुआ, क्योंकि, इस तरह के शब्दों को लेके आने वाले, तो वो हमारे कहलाते हैं। जैसे उदाहरण में दिया है और तथा एवं, तो ये और तथा एवं क्या करते हैं, ये शब्दों को क्या करते हैं, जोड़ते हैं। और जैसे या अथवा, ये हमारे क्या करता है शब्दों को, ये हमारे शब्दों को तोड़ते हैं या अलग करते हैं। जैसे क्योंकि, जो कि, किंतु, परंतु, लेकिन, इसलिए, अगर, मगर, और जैसे शब्द जहाँ वहाँ, जो सो, तथापि, यद्यपि, तथापि, ये आदि इस तरह के शब्द हैं हमारे, जो हमारे किसको दिखाते हैं, ये हमारे शब्दों को जोड़ने या तोड़ने का काम करते हैं। ठीक है, तो वाक्य जैसे दिया है कि कुछ छात्र परिश्रम नहीं करते इसलिए वे असफल होते हैं। ठीक है, तो असफल होते हैं, इसे पूरा कर लो, यहाँ पे ये अधूरा ही लिखा हुआ है। ठीक है, होते हैं। <clears throat> कुछ छात्र परिश्रम नहीं करते इसलिए वे असफल होते हैं। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि ये जो इसलिए शब्द हमारा आया है ये हमारा क्या कहलाएगा, ये समुच्चय बोधक कहलाएगा, क्योंकि इसने दो वाक्यों को क्या किया है, आपस में जोड़ दिया है। तो सीधा सिंपल से हमें ये पता चल जाता है। आगे देखिए, नेक्स्ट शब्द है हमारा विस्मयादि बोधक शब्द। विस्मयादि बोधक शब्द हमारे क्या होते हैं, उन्हें ध्यान में दीजिए। विस्मयादि बोधक शब्द वे होते हैं जो शब्द भय, प्रेम, घृणा, क्रोध, इच्छा, शोक, विस्मय, उत्तेजना आदि का पता चलता है और इन शब्दों से हमें ये शब्द इन भावनाओं को व्यक्त करते हैं। तो जो शब्द इन भावनाओं को व्यक्त करते हैं तो वे शब्द हमारे क्या कहलाते हैं, विस्मयादि बोधक शब्द कहलाते हैं। अब इनमें हम उदाहरण देखते हैं कि इनका उदाहरण क्या-क्या होता है। तो देखो यहाँ पे देखते हैं, जैसे क्या, अब ये किसको दिखा रहा है, आश्चर्य को दिखा रहा है, क्या। जैसे सच, ये भी आश्चर्य को दिखा रहा है। ए, ओहो, किसी चीज पे कहते हैं ओहो ऐसा हो गया, या हाय, अब ये किसको दिखा रहा है, दुख को दिखा रहा है, हाय मेरे साथ ऐसा हो गया, अरे बाप रे, ऐसे बोलते हैं, दुख व्यक्त करते हैं। उफ, काश, इच्छा को दिखा रहा है। शाबाश, धन्य, वाह वाह, खुशी को दिखा रहा है। अजी, अरी, हे, इस तरह के शब्द जो किसको दिखा रहे हैं, भावनाओं को दिखा रहे हैं। ये सारे शब्द हमारे क्या कहलाते हैं, विस्मयादि बोधक शब्द कहलाते हैं।
उदाहरण अगर हम देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि काश मैं परीक्षा में पास हो जाऊं, हम इस तरह का वाक्य कर रहे हैं और आपसे ये वाक्य देके पूछा जाए कि इसमें विस्मयादि बोधक शब्द बताना है आपको, तो बात कहा, कही जा रही है कि काश मैं परीक्षा में पास हो जाऊं। तो यहाँ पर जो ये शब्द है काश, ये क्या है? ये इच्छा को व्यक्त कर रहा है, हमारी भावना को व्यक्त कर रहा है, तो ये हमारा क्या कहलाएगा? विस्मयादि बोधक शब्द कहलाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हमें इन चीज़ों के बारे में पता चलता है। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। तो हमने क्या पढ़ा, एक बार हम इसको फिर से रिवीजन कर लेते हैं। हमने जो आज की क्लास में पढ़ा है वो हमने क्या पढ़ा है, तो हम ध्यान देते हैं यहाँ पर कि हमने अविकारी शब्द के बारे में पढ़ा। देखो अविकारी शब्द बहुत सिंपल हैं, एकदम से सरल हैं, बहुत आसानी से आप इनको याद कर सकते हैं। अविकारी शब्द वे शब्द होते हैं जिन पर लिंग, वचन, कारक, काल का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। ये चार प्रकार के होते हैं: क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक। सबसे पहले हम पढ़ते हैं क्रिया विशेषण के बारे में। क्रिया विशेषण जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं क्रिया विशेषण कहलाते हैं। चार प्रकार के होते हैं: कालवाचक, स्थानवाचक, रीतिवाचक और परिमाणवाचक। कालवाचक क्रिया विशेषण वे होते हैं जो समय को बताते हैं, क्रिया के होने के समय को बताते हैं, कालवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। स्थानवाचक क्रिया विशेषण वे क्रिया विशेषण जो क्रिया की क्रिया के स्थान को बताते हैं, स्थानवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। रीतिवाचक क्रिया विशेषण जो क्रिया की रीति यानी उसकी शैली को बताते हैं कि क्रिया किस प्रकार से हो रही है, वो रीतिवाचक क्रिया विशेषण कहलाते हैं। इसके बाद परिमाणवाचक क्रिया विशेषण जो शब्द क्रिया की मात्रा को बताते हैं कि किस मात्रा में क्रिया हो रही है, परिमाणवाचक शब्द कहलाते हैं। इसके बाद संबंध बोधक शब्द, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के साथ किसी दूसरे शब्द या उनका उस वाक्य में क्या संबंध है ये दिखाते हैं, संबंध बोधक शब्द कहलाते हैं। इसके बाद तीसरा आता है समुच्चय बोधक, जो शब्द किसी शब्द को जोड़ते हों, किसी वाक्य को जोड़ते हों, वाक्यांश को जोड़ते हों या जोड़ने या तोड़ने का काम करते हों या रीजन बताते हों, वैसे शब्द हमारे समुच्चय बोधक शब्द कहलाते हैं। इसके बाद चौथा हमारा आता है विस्मयादि बोधक शब्द, जो शब्द भावनाओं को व्यक्त करते हों या हम कहें कि जो शब्द भय, प्रेम, घृणा, क्रोध, इच्छा, शोक, उत्तेजना, आश्चर्य आदि भावनाओं को व्यक्त करते हों, वो क्या कहलाते हैं? विस्मयादि बोधक शब्द कहलाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप सब लोगों को ये बात समझ में आ गई। तो YouTube पर आपकी क्लास इसी तरह से चलती रहेगी, जिस इसी क्रम में आसानी से आप इन क्लासेस को लेते रहिए। और आप सभी लोगों से एक बात कहना चाहती हूँ, Youtube पे जो आप क्लास ले रहे हैं आपके पास हमारी बुक्स होनी ज़रूरी है। देखो हमारी बुक्स आती हैं, आप ऑनलाइन में जाके ले सकते हैं। ये बुक्स कंप्लीट बुक्स है, यानी यहाँ पर तो आप ये पढ़ ही रहे हैं, यहाँ मैं आपको समझा ही रही हूँ। अगर ये बुक्स आपके पास होगी तो आप घर बैठे इनको और आसानी से समझ सकते हैं, यानी Youtube की दुनिया से बाहर आने के बाद भी आपके पास वो चीज़ें होंगी। तो किताब मंगाइए, Youtube से हमारी चीज़ों को पढ़ते रहिए और इस तरह से आपकी हिंदी पूरी कंप्लीट हो जाएगी। तो आज के लिए हम इतना ही करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में।